तो जी ये है realme C11 का डिब्बा और ये है ग्रीन कलर का, रिच ग्रीन कलर का फ़ोन। जी हाँ, तो आप इसका अनबॉक्सिंग तो देख चुके होंगे। जी हाँ, जो 20 सेकंड का एक वीडियो था स्टार्टिंग में, वो था इसका अनबॉक्सिंग और वो वीडियो शूट करने में बहुत टाइम लगता है। जी हाँ, तो अगर वो वीडियो आपको पसंद आया होगा, जो अनबॉक्सिंग का स्टाइल था वो आपको पसंद आया होगा, तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर देना और चैनल में नया आए तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना। अब आगे बढ़ते हैं और इसका फर्स्ट लुक के बारे में जानना है, क्या फ़ोन में आपको है वो सब के बारे में जानना है, बेसिकली realme C11 के बारे में जानना है तो देखते रहिए इस वीडियो को। तो अनबॉक्सिंग तो आप देख चुके होंगे और आगे इसका ओवरव्यू, बॉक्स का ओवरव्यू लेने से पहले, जी हाँ, इसको दिखाने से पहले बताया तो कि जो फ़ोन का इनहैंड फील है बहुत ही अच्छा है। जी हाँ, ग्रिप बहुत ही अच्छा है और ये जो टेक्सचर दिया गया है realme C3 की तरह, जी हाँ, realme C3 में भी ऐसा कुछ आपको देखने को मिलता है। ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा, कुछ इनहैंड फील बहुत ही अच्छा आपको मिलता है। और ये बता दूँ बॉक्स के अंदर आपको कुछ कवर ववर नहीं मिलता है, जैसे कि आप देखे होंगे उस वीडियो में, अनबॉक्सिंग वीडियो में, तो क्योंकि इस तरह का ग्रिप दिया गया है तो इसीलिए आपको यहाँ पे बैक कवर देखने को नहीं मिलता। लेकिन स्क्रीन में आपको एक स्क्रीन गार्ड देखने को मिल जाता है, तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, आपको जाके एक्स्ट्रा स्क्रीन गार्ड लगाने का ज़रूरत नहीं है, पहले से लगा हुआ है। और उसके बाद आप इसको निकाल के टेम्पर ग्लास वगैरह चाहे तो लगा सकते हैं। अब चार्जर की बात करते हैं तो वो भी बता दूं, क्योंकि वहाँ पे दिखा तो दिया था लेकिन बताया नहीं था। तो ये जो चार्जर है ये आपको एक टेन वाट का चार्जर देखने को मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और बॉक्स का आपको ओवरव्यू देता हूँ। तो बॉक्स की फ्रंट में यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर वन क्वालिटी ब्रांड्स, जी हाँ, क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड। और मुझे लगता है सब कंपनी के डिब्बे में यही लिखा होता है, रियलमी का क्या हो या शाओमी का हो, सब में दिखा होता है। यहाँ पे C11 लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको रियलमी लिखा होता है और यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है, जैसे कि कैमरे के बारे में, रियर में तेरह प्लस दो मिलता है, फ्रंट में पाँच मिलता है, ये लिखा गया है। वेट लिखा गया है यहाँ पे जो कि है one ninety six gram. Battery यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच का मिलता है और टू प्रिसाइज चार हज़ार आठ सौ एम एच का मिलता है, आठ सौ अस्सी एम एच का यहाँ पे आपको मिलता है। तो ये सब ऑप्शन आपको यहाँ पे बताया गया है। प्राइस यहाँ पे नौ हज़ार लिखा गया है, लेकिन ये आपको मिलता है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में। तो ये सब आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप पीछे की बात करते हैं तो पीछे में आपको क्या कुछ मिलता है वो भी देख लेते हैं।
तो यहाँ पे आपको realme C11 उसके साथ की स्पेसिफिकेशन जो कि है पाँच हज़ार सिक्स पॉइंट फाइव, ये सब आपको देखने को मिलता है। हीलियो का जी थर्टी फाइव वाला प्रोसेसर के साथ ये फ़ोन आता है। यहाँ पे मेड इन इंडिया लिखा गया है और यहाँ पे और क्या कुछ देखने को मिलता है तो यहाँ पे रैम दो जी बी है, रोम बत्तीस जी बी है, ये सब आपको देखने को मिल जाता है, आई नंबर वगैरह और रिच ग्रीन कलर देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे बोलते तो यहाँ पे क्लियरली रियलमी का सिंबल दिया गया है, इधर realme C11 लिखा गया है और यहाँ पे realme C11 लिखा गया है। अब एक फ़ोन की आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। अब यहाँ पे स्क्रीन की बात करते हैं तो 6.5 इंच का यहाँ पे सामने तरफ आपको स्क्रीन मिलता है, ऊपर में एक सेल्फी कैमरा मिलता है। जी हाँ, फाइव एम पी का सेल्फी कैमरा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप इस साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको सिम ट्रे मिल जाता है। जी हाँ, आप देख सकते हैं। अब नीचे की बात करें तो यहाँ पे आपको micro S B port, 3.5 mm jack और स्पीकर ग्रिल और उसके साथ साथ आपको माइक्रोफोन का ग्रिल भी देखने को मिल जाता है। अब इस साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम रकर की यानी कि वॉल्यूम अप एंड डाउन और साथ साथ पावर बटन देखने को मिल जाता है। अब पीछे की बात करें तो यहाँ पे आपको स्टाइलिश रियलमी का ब्रांडिंग देखने को मिलता है और ऊपर में आपको स्क्वायर के अंदर दो कैमरा और एक फ्लैश देखने को मिल जाता है। कैमरे की बात करें तो प्राइमरी कैमरा थर्टीन एमपी का और उसके साथ साथ दो एमपी का आपको कैमरा देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं हम फोन के बारे में। तो यहाँ पे तो पहले बता दूं कि यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट क्योंकि नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पे फेस अनलॉक दिया गया है और फेस अनलॉक कैसे काम करता है वो भी आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए हो गया, ये ओपन हो गया और एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए इस तरह यहाँ पे ओपन हो गया। तो बहुत ही ईजी है और बहुत ही फास्ट से वो काम भी करता है। और नहीं तो आप यहाँ पे ये दिया गया है आपको पैटर्न लॉक, ये भी आप कर सकते हैं। तो ये आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, फिंगरप्रिंट यहाँ पे आपको नहीं मिलता है। तो फेस अनलॉक बहुत ही अच्छी तरह से ये काम करता है। अब हम यहाँ से जाते हैं सेटिंग में और सेटिंग के बाद हम डी आर एम इन्फो के बारे में बात करेंगे, उसके बाद क्या कुछ प्रोसेसर है इसके बारे में बात करेंगे थोड़ा सा डिटेल्स में, उसके बाद कैमरा बात करेंगे और उसके बाद ख़त्म करेंगे। तो सेटिंग में हम जाते हैं और यहाँ पे सीधे हम चल जाते हैं अबाउट फ़ोन सेक्शन में, जो कि आपको नीचे मिल जाएगा। जी हाँ, तो ये है अबाउट फ़ोन। अबाउट फ़ोन में थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ जो कि है आप देख सकते हैं। थोड़ा सा ब्राइटनेस यहाँ पे मैं डाउन कर देता हूँ। जी हाँ, अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिवाइस नेम realme C11, उसके बाद Realme U I version 1.0, Android 10 आपको मिल रहा है, रैम आपको दो G B octa core processor मिल रहा है जो कि है यह मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव वाला प्रोसेसर। उसके बाद डिवाइस स्टोरेज की बात करें तो बत्तीस जी बी टोटल है, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ अब तक यूज नहीं किया हूँ। तो ये सिस्टम से ही आ रहा है, जैसे कि आ रहा है nineteen point four G B available है, यानी कि लगभग 10 से लेकर ग्यारह जी बी ऑलरेडी यूज किया गया है। आप यहाँ पे मॉडल नंबर भी देख सकते हैं, आर एम एक्स यहाँ पे दिखाया गया है, R M X two one eight five. तो ये सब आपको देखने को मिलता है। अब जल्दी से मैं इंस्टॉल करता हूँ डी आर एम इन्फो और आपको दिखाता हूँ कि Widevine L one L two क्या ये सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे मैं D R M info download कर चुका हूँ और आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे क्या सपोर्ट करता है। तो ये है डी आर एम इन्फो, आप देख सकते हैं। और हम यहाँ पे वाइड एंड का सपोर्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे सिक्योरिटी लेवल एल थ्री है। जी हाँ, अगर एल वन होता तो यहाँ पे ये फुल एच डी सपोर्ट करता है और वैसे भी ये सेवन ट्वेंटी पी वाला डिस्प्ले पैनल है तो एल थ्री ठीक है। तो यहाँ पे आप फुल एच डी तो कर नहीं सकते या फिर सेवन ट्वेंटी पी भी नहीं, लेकिन बाकी जो है वो आप चला सकते हैं। जी हाँ, यानी कि फाइव फोर्टी तक आप देख सकते हैं, उससे ऊपर आप देख नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे सिक्योरिटी लेवल एल थ्री की सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि एल वन सपोर्ट आपको नहीं मिलता है, जो कि दिखा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको थोड़ा सा, हाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं डेव चेक में और थोड़ा सा बात करते हैं, जी हाँ, क्या कुछ आपको मिलता है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आपको फ़ोन के बारे में और थोड़ा डिटेल्स में पता चल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, तो यहाँ पे ये सब रन चल रहा है, सीपीयू टास्क आप देख सकते हैं। और यहाँ पे दो जी बी से one point one G B use चल रहा है। जी हाँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे वो भी दिखा रहा है। और यहाँ पे one point six G B use हुआ है nineteen point four G B से, यानी कि जैसे बताया था कि ये बत्तीस जी बी है, बत्तीस जी बी से nineteen point four G B खाली था तो उससे one six one point six G B use हुआ है। आप यहाँ पे हार्डवेयर सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मीडियाटेक का हीलियो जी थर्टी फाइव लिखा गया है, सी पी यू कोर एट लिखा गया है। और जी पी यू की बात करें तो power V R G E eight three two zero वाला जी पी यू आपको मिल रहा है, वो भी यहाँ पे लिखा गया है। तो सब ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। स्क्रीन डेंसिटी जो है टू सेवेंटी पी पी आई का, पिक्सल पर इंच जिसको बोलते हैं, रेजोल्यूशन जैसे कि आपको पता है वो सेवन ट्वेंटी पी है। स्क्रीन की डी पी आई की बात करते हैं तो तीन सौ बीस डी पी आई का यहाँ पे आपको मिल रहा है। और फ्रेम रेट की बात करते हैं तो सिक्सटी हर्ट्ज, ये भी आपको पता होगा क्योंकि इस प्राइस में नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको देखने तो नहीं मिलेगा। और रैम के बारे में बता दिया था, बाकी साइज आप बत्तीस जी बी यहाँ पे देख सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम इंडेटेड ये सब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। और उसके बाद वाइड वाइन की हम देखें तो यहाँ पे आपको सिक्योरिटी लेवल एल थ्री जो कि मैं डी आर एम इन्फो में आपको दिखा दिया था। बैटरी की बात करते हैं तो फोर्टी टू परसेंट का बचा हुआ है बैटरी करंट। और उसके बाद यहाँ पे टेम्परेचर आप देख सकते हैं थर्टी एट दिखा रहा है और कैपेसिटी दिखा रहा है पाँच हज़ार, जो कि है प्रिसाइजली चार हज़ार आठ सौ अस्सी। उसके बाद यहाँ पे स्टेटस वगैरह ये सबको आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर भी आपका फ़ोन के बारे में जानना है तो आप इससे जान सकते हैं। सेंसर की बात करें तो जायरोस्कोप, लाइट, प्रॉक्सिमिटी, ग्रेविटी ये सब आपको यहाँ पे मिल जाता है। आप देख सकते हैं, आपको सब यहाँ पे पता चल जाएगा। अब जल्दी से एक आपको कैमरा का ओवरव्यू दे देता हूँ और उसके बाद हम इस वीडियो को ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पे मैं कर दिया हूँ कैमरा ओपन और यहाँ पे आपको क्या कुछ मिलता है वो दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे फ़ोटो मिलता है, पोर्ट्रेट मोड आप कर सकते हैं, वीडियो मोड कर सकते हैं और यहाँ पे नाइट भी कर सकते हैं। तो ये सब आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखा देता है। और मोड जाने पे यहाँ पे आपको मिलता है time lapse, Google lens, slomo और एक्सपर्ट पनोरमा, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे वीडियो में जाते हैं और वीडियो में क्या कुछ आप सेटिंग में देखने को मिलता है वो भी हम बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको ये देखिए टू एक्स और ये फोर एक्स जूम आप कर सकते हैं। जी हाँ, फोटो में आपको तीन तरह के ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल रहा है। और वीडियो में बात करते हैं तो सेटिंग में हम देख लेते हैं कितना कितना क्या कुछ देखने को मिलता है। तो रिजोल्यूशन यहाँ पे आप वीडियो रिजोल्यूशन 1080p पे शूट कर सकते हैं। जी हाँ, 720 और 1080 दो ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो दोनों ऑप्शन पे आप यहाँ पे वीडियो शूट कर सकते हैं। वही फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में भी आपको पोर्ट्रेट मोड देखने को मिल जाता है। अब कुछ फ़ोटो आपको दिखाता हूँ जो कि मैं यहाँ से लिया था, तो आप देख सकते हैं ये फ्रंट की है, फ्रंट कैमरा की सेल्फी है। और यहाँ पे और एक फ़ोटो है जो कि बोके मोड वाला है, जी हाँ। और उसके बाद यहाँ पे पीछे में ही बैक से लिया हुआ फ़ोटो है, आप देख सकते हैं किस तरह आपको ये देखने को मिल रहा है। तो आने वाले टाइम में इसका कैमरा रिव्यू में और भी डिटेल से आपको पता चल जाएगा। जी हाँ, इसका बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं, गेमिंग रिव्यू, कैमरा रिव्यू सब आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये था दोस्तों realme C11 का कहानी, यानी कि अनबॉक्सिंग, फर्स्ट लुक, हैंडसन ये सब वगैरह ये था। आई होप आपको पसंद आया होगा और आने वाले टाइम में आप इसका बहुत सारे वीडियो देखने वाले हैं। जी हाँ, गेमिंग रिव्यू, कैमरा रिव्यू और उसके बाद OTG वगैरह ये सब आएगा। और आप क्या चाहते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में लिख देना कि आप कौन सा वीडियो realme C11 का देखना चाहते हैं, वो वीडियो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, इस तरह वीडियो और देखना है और हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और एक सबसे ज़रूरी बात कि मेरा नाम है सुमन, आप देख रहे हैं techie point यूट्यूब चैनल। मैं मिलता हूँ आपको और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।